राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी की एक पवित्र पौराणिक कहानी सुनाने जा रही हूँ। कहानी सुनने से पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको यह पवित्र पौराणिक कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय ज़रूर लिखें। कहानी इस प्रकार है। एक बार की बात है, एक पति पत्नी थे। दोनों ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। रोज पूजा पाठ किया करते थे। दोनों ही माँ लक्ष्मी व विष्णु जी के परम भक्त थे। उनके घर के भगवान के आले में माँ लक्ष्मी व विष्णु जी की प्रतिमा थी। दोनों रोज स्नान आदि करने के पश्चात अलग अलग समय पर दीपक व अगरबत्ती किया करते थे। लेकिन उसके पति को ना मालूम क्यों माता लक्ष्मी की पूजा करके भी ऐसा लगता था कि उन्हें माता लक्ष्मी धन नहीं दे रही है। वो अविश्वास करता था। वह रोज दीपक व अगरबत्ती माता लक्ष्मी की तस्वीर के सामने करता था, लेकिन दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं भगवान विष्णु की तस्वीर की तरफ जाती थी। उसका पति बैठा बैठा ये सब देखता रहता था। एक दिन उसके पति ने सोचा कि मैं दीपक और अगरबत्ती तो माता लक्ष्मी की फोटो के आगे करता हूँ और दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं भगवान विष्णु की तस्वीर की तरफ जाती है, तो क्यों ना मैं माता लक्ष्मी की तस्वीर के आगे दीपक और अगरबत्ती न करके भगवान विष्णु की तस्वीर के सामने ही दीपक अगरबत्ती करूं, क्योंकि माता लक्ष्मी ना तो दीपक की लो लेती हैं और ना ही अगरबत्ती की धुआं लेती हैं। उस दिन उसने निश्चय किया कि मैं कल से ही भगवान विष्णु की तस्वीर के आगे दीपक और अगरबत्ती करूंगा। दूसरे दिन उसने दीपक व अगरबत्ती भगवान विष्णु की तस्वीर के सामने करता है। तब उसने देखा कि दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं माता लक्ष्मी की तस्वीर की तरफ जा रही है। उसे गुस्सा आ जाता है कि अब माता लक्ष्मी दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं क्यों ले रही है। वो उठकर दोनों तस्वीर के बीच में कपड़े का पर्दा लगा देता है। तभी वहां आकाशवाणी होती है। माता लक्ष्मी बोली, वत्स, तू मेरे ऊपर अविश्वास करता है। दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं चाहे किधर भी जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब तूने प्रभु विष्णु जी की तरफ दीपक व अगरबत्ती पूरे विश्वास से की, तब दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं प्रभु विष्णु ने मेरी तरफ फेर दी। वत्स, पूजा पाठ पूरे श्रद्धा भाव व विश्वास से करना चाहिए। मनुष्य का धर्म है कि वो कर्म करे, फल की इच्छा प्रभु पर छोड़ दे। जा तेरा कल्याण होगा। तू मन का साफ है, तेरे मन में कोई छल कपट नहीं है। उस दिन के बाद उसको पूरा विश्वास हो जाता है। उसके बाद वह जब भी दीपक और अगरबत्ती करता तो भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी दोनों की तरफ दीपक की लो व अगरबत्ती की धुआं जाने लगी, क्योंकि उसने पूरे विश्वास व श्रद्धा से पूजा की थी। तो हे माँ लक्ष्मी व भगवान विष्णु, जैसे आप उनके ऊपर प्रसन्न हुए वैसे सबके ऊपर होना, कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको एक पवित्र पौराणिक कहानी सुनाई। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके पुण्य कमाएं। धन्यवाद।